हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Renuka Dora चैनल पे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chicken fry. तो बहुत ही दिलचस्प, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही गजब का रेसिपी है। तो ज़रूर आप मेरे साथ बने रहना। तो देखिए इसका लुकिंग कितना अच्छा लग रहा है देखने में, तो सोच लो खाने में कैसा रहेगा। तो आज मेरे साथ क्या क्या मैं डाली हूँ, पूरा लास्ट तक इस वीडियो में बने रहना। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस है। तो चलिए क्या क्या इसमें ज़रूरत है, क्या क्या इसमें इंग्रेडिएंट डाली हूँ, तो आप मेरे साथ रहना। तो चलिए मैं बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं चिकन लूँगी और चिकन ये आधा किलो के करीब चिकन है। और चिकन को अच्छी तरह से पहले वाश कर लेना है और उसके बाद इसमें हम प्याज डालेंगे। तो चिकन को धोने के बाद में एक कढ़ाई पे रख देंगे और इसमें कटी हुई प्याज, ये दो बड़ी कटे हुए प्याज है और इसमें पतले पतले स्लाइस में काटी हूँ मैं प्याज को, और हरी मिर्ची। तो मैं जो भी चीज़ बनाती हूँ, जो भी सब्ज़ी हरी मिर्ची से ही ज़्यादातर बनाती हूँ। तो इसमें पूरा हरी मिर्ची जितना आपको तीखा खाना है उतना डाल दीजिए। अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें दो बड़े चम्मच मैं डाल रही हूँ। और फिर हल्दी एक चम्मच हल्दी, और इसमें जीरा पाउडर एक चम्मच और दो चम्मच धनिया पाउडर। और इसमें दही डाल रही हूँ। तो दही कम से कम एक कटोरी के लगभग दही है और दही ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। chicken korma भी इसको बोलते हैं, chicken korma. अब इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालूँगी और कश्मीरी मिर्च। तो हरी मिर्ची यूज कर रही हूँ तो कलर के लिए मैं इसमें कश्मीरी मिर्च एक चम्मच डाली हूँ। और ये सरसों तेल है तो सरसों तेल इसमें हम डालेंगे, जितना आपको ज़रूरत है तेल उतना आप डालेंगे। अभी सबको मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों, मैं इसको गैस में नहीं चढ़ाई हूँ, बिना गैस पे चढ़ाए इसको मैं पहले मिक्स कर रही हूँ अच्छी तरह से। जितने भी दही, धनिया, जीरा पाउडर जितने भी है सारे को अच्छी तरह से आप हाँ हो सके तो हाथ से मिलाएं, हाथ से बहुत बेटर रहेगा। अच्छी तरह से मिला लेना है इस चिकन में सारे मसाले को। तो देखिए ये पूरा अच्छी तरह से मिल गया है। अब इसको हम कढ़ाई में चढ़ा के इसको पका लेंगे गैस में। तो गैस ऑन कर दी हूँ और इसको अब पकाने के लिए चढ़ा दी हूँ। अब ये धीरे धीरे गर्म होते होते ये पकने चालू हो जाएगा। तो इसको हमको बहुत इसको फ्राई करते रहना है, चिपकने बिल्कुल नहीं देना है। तो इसका फ्लेम थोड़ा सा ज़ोर रहेगा ताकि ये जितने भी इसके एक्स्ट्रा जो पानी है वो अच्छी तरह से सूख जाए।
और इस देखिए इसको ढक्कन लगा लगा के हम थोड़ा पकाते रहेंगे और ज़ोर फ्लेम रहेगा। ध्यान भी देते रहना है कि नीचे चिपके नहीं। जैसे जैसे गर्म हो रहा है, जैसे जैसे ये आ, आ, मतलब थोड़ा फ्राई हो रहा है तो वैसे वैसे देखिए इसका कलर भी चेंज हो रहा है और एक्स्ट्रा पानी भी कैसे इसका निकल रहा है। तो देख रहे हो, तो इसी पानी को हमको सोखना है लगातार चलाते हुए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बनती है दोस्तों, ज़रूर घर पे ट्राई करना। अगर देखिए धीरे धीरे फ्राई करते करते इसकी जो एक्स्ट्रा पानी है पूरा सो सूख जा रहा है, आप देख सकते हो। इसको मैं फ्राई लगातार करती जा रही हूँ। अगर आपको पसंद आए डिश तो मुझे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, और चैनल पर अगर नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें, और शेयर ज़रूर करना। तो देखिए दोस्तों, फ्राई करते करते ये नज़दीक पूरा हो गया है और इसके जो जितना फ्राई करोगे उतना इसका कच्चापन भी दूर होगा, टेस्ट भी उतना आएगा। तो इसको फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। तो इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे हम जब तक ये थोड़ा सा नीचे चिप चिपक जैसे चिपकने जैसे ना हो जाए उतना हमको फ्राई करना है। और जब ये फ्राई हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर पाँच दस मिनट के लिए इसको फिर से हम पकाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये अब बन के रेडी हो जा रहा है। अगर आपके पास कस कसूरी मेथी है तो इस समय आप कसूरी मेथी भी आप इसमें डाल सकते हैं, तो उसका एक अलग सा स्वाद आता है, बहुत अच्छा स्वाद। तो देखिए ये पकने चालू हो गए हैं, धीरे धीरे पक के नज़दीक हो जाएंगे। तो दोस्तों ये बन के रेडी है। आप इस तरह से प्याज के साथ, सलाद के साथ इसको खाइए, रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, और इसके साथ एक प्याज ले लीजिए तो और भी मज़ा आ जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा ये चिकन का रेसिपी, तो आप ज़रूर बताना और कमेंट्स भी देना कि इसमें क्या गलतियां हैं, क्या हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से एक न्यू रेसिपी के साथ में आपके साथ शेयर करूंगी। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।